Hi friends, welcome to my kitchen. आज हम urad dal fry बना रहे हैं। उसके लिए तीन से चार टेबल स्पून pressure cooker में तेल गरम करेंगे। इसमें डालें आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरे को थोड़ा तेल में भून लें। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन का पेस्ट भून लें तेल में, लहसुन और जीरे को, अदरक, लहसुन और जीरे को। और अब हम इसमें डालेंगे एक प्याज, मीडियम साइज़ की प्याज फाइनली चॉप की हुई। तो प्याज डाल दें इसमें और प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है, सुर्ख करना है, गोल्डन ब्राउन fry करना है प्याज को। तो थोड़ी थोड़ी देर बाद चम्मच चलाते रहें और मीडियम फ्लेम पे प्याज को सुर्ख कर लें, गोल्डन ब्राउन fry कर लें। एक हरी मिर्च डाल दें प्याज के अंदर, हरी मिर्च डालिएगा, उससे अच्छा जायका आता है, सब्ज़ी का टेस्ट डेवलप होता है। तो प्याज को अच्छे से हम भून लेते हैं। तो मैंने मसालों में मैंने लिया है ये एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। और ये three by four cup urad dal है। थ्री बाय फोर कप का मतलब होता है वन बाय फोर कप जो होता है वो तीन दफ़ा। Three by four cup urad dal है और हाफ़ कप टोमेटो प्यूरी है। जो बाज़ार की टोमेटो प्यूरी होती है ना, ये वो है हाफ़ कप। आप चाहें तो दो टमाटर ब्लेंड करके भी डाल सकते हैं। प्याज को अच्छे से भून लेंगे, थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाते रहें। प्याज को अच्छे से भून लें। प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, मसाले डाल दें और सिर्फ तीस सेकंड के लिए fry करें, वरना मसाले जल जाएंगे। फ़ौरन से टोमेटो प्यूरी डाल दें इसके अंदर ताकि मसाले हमारे जले नहीं। तो अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप टोमेटो प्यूरी और इसे अच्छे से भून लेंगे टमाटर की प्यूरी को, जब तक इससे तेल अलग नहीं हो जाता और हमारा पेस्ट ये प्याज और टमाटर गाढ़ा नहीं हो जाता, बिल्कुल थिक हो जाएगा। मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक भून लें टमाटर की प्यूरी को। तो इसे अच्छे से भून लेते हैं। टमाटर देखें अच्छे से पक गए हैं, गाढ़े हो गए हैं और तेल किनारे पे छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे धुली हुई, मैंने उस urad dal को धो लिया। Three by four cup urad dal है, ये हम पूरी इसमें डाल देंगे। मैंने कोई भिगोया शिगोया नहीं है, सिर्फ धो के इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। एक मिनट भून लें दाल को टमाटर के साथ। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी, ये गया एक कप। और फिर डालेंगे दूसरा कप। और अब हम कढ़ी में बॉयल आने देंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा, फिर हम इसे ढक देंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे दो सीटी लगाएँगे। दो सीटी से ज़्यादा ना लगाएँ, वरना और पानी अगर आप ज़्यादा सीटी लगा रहे हैं तो पानी फिर ज़्यादा डालना पड़ेगा। अगर मुझे फॉलो फॉलो कर रहे हैं तो एग्जैक्टली दो कप पानी, दो सीटी मीडियम फ्लेम पे। मैंने तो यही किया, वो मैं आपको बता रही हूँ। दो कप पानी और दो सीटी मीडियम फ्लेम पे। जैसे तो ये लगी इसको दूसरी सीटी और जैसे ये ठंडा हो जाएगा फिर हम इसे सावधानी से खोलेंगे। pressure cooker ठंडा हो गया है। अब हम इसे सावधानी से खोलते हैं। तो ये देखें हमारी दाल बिल्कुल गल गई है। मैंने आपको बाद में प्लेट में निकाल के दिखाया है, पर दाल बिल्कुल गल गई है। फिर भी हम इसे दो मिनट भून लेते हैं ताकि इसका जो थोड़ा बहुत पानी दिख रहा है थोड़ा ड्राई हो जाए, क्योंकि mash dal fry की हुई ये थोड़ी गाढ़ी होती है, इसमें थोड़ा पानी लग रहा है। तो एक मिनट अब मैं इसे दिखा देती हूँ, बिल्कुल पकी हुई है, कच्ची नहीं है, चम्मच से मैश नहीं हो रही, मैं हाथों से मैश करती हूँ, गर्म है बहुत। तो इसको हम भून लेंगे दो से तीन मिनट दाल को। बस हमारी दाल तैयार है। अब हम इसे सर्व करते हैं। अगर आपके पास हरा धनिया है तो वो इसके ऊपर डाल दें। मेरे पास पुदीना अवेलेबल है तो मैं सर्विंग कर सर्व करने वक्त इसके ऊपर पुदीना पत्ता डालूँगी। अगर अंदर पुदीना पत्ता डाल दूँगी तो दाल कड़वी हो जाएगी। तो पूरा दाल निकाल लेते हैं बाउल में। आप इसे रोटी पराठे के साथ सर्व करें, ज़बरदस्त मज़ा देती है ये। तो इसके ऊपर पुदीना पत्ता लगा देते हैं। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएँ। Thank you for watching.